So hello everyone, this is Ankit, welcome back to my channel. Indian coast guard में नाविक जीडी डीबी यांत्रिक की वैकेंसी आ चुकी है। चार जनवरी से इसके रजिस्ट्रेशन स्टार्ट है, ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन होंगे। लास्ट डेट जो है वो चौदह जनवरी है। तो समझते हैं, इसके लिए मैंने डिटेल में वीडियो बनाई, डिस्क्रिप्शन पे चेक करना, आपको वीडियो की लिंक मिल जाएगी। इस वीडियो में हम शॉर्ट में चीज़ों को जानेंगे। तो सबसे पहले अगर आप आ, मेल हैं और इंडिया की आपके पास सिटीजनशिप है तो ये इसके लिए आप अप्लाई कर सकते हो। ये वैकेंसी फीमेल्स के लिए नहीं है। साथ में अगर क्वालिफिकेशन की बात करें तो यहाँ पे पोस्ट वाइज क्वालिफिकेशन चाहिए। नाविक जीडी के लिए टेन प्लस टू पास होना चाहिए, मैथ और फिजिक्स कंपलसरी हैं, आपके जो सब्जेक्ट्स हैं वो होने चाहिए। इसके अलावा नाविक डीबी के लिए सिर्फ और सिर्फ अगर आप टेंथ पास हो तो अप्लाई कर सकते हो। यांत्रिक के लिए टेंथ पास होना चाहिए, अगर आप सिर्फ टेंथ पास हो तो आपके पास साथ में इलेक्ट्रिकल, मैकेनिकल या फिर इलेक्ट्रॉनिक्स या फिर टेली कम्युनिकेशन का इंजीनियरिंग डिप्लोमा होना चाहिए, जिसकी ड्यूरेशन तीन साल या फिर चार साल होना चाहिए। अगर आप टेंथ के साथ ट्वेल्थ भी पास हो तो सिर्फ और सिर्फ ये जो ट्रेड्स हैं इनमें जो आपका इंजीनियरिंग ड्यूरेशन है वो दो साल या तीन साल भी होगा। अगर मिनिमम दो साल भी है तो भी आप इसके लिए एलिजिबल हो, आप अप्लाई कर पाओगे। यहाँ पे आगे समझते हैं एज क्या चाहिए, तो एज अठारह से बाईस साल रखी गई है। पोस्ट वाइज देख लीजिए, जीडी और यांत्रिक के लिए जो कैंडिडेट है उसका जन्म एक अगस्त 2000 से लेकर इकतीस जुलाई 2004 के बीच में होना चाहिए। ये दोनों डेट भी इंक्लूड है। डीबी की बात करें तो यहाँ पे एक अक्टूबर 2000 से लेकर 30 सितंबर 2004 के बीच में आपकी जो डीओबी होनी चाहिए और ये दोनों डेट भी इंक्लूड है। ठीक है, आगे देखते हैं वैकेंसी क्या है। तो वैकेंसी यहाँ पे नाविक जीडी जनरल ड्यूटी के लिए सबसे ज़्यादा वैकेंसी निकाली गई है 260 और डोमेस्टिक ब्रांच के लिए 35 है। बाकी यांत्रिक में आपकी मैकेनिकल में 13 है, इलेक्ट्रिकल में 9 है और इलेक्ट्रॉनिक्स में 5 वैकेंसी है। तो देख लो आपको किसके लिए अप्लाई करना है, हो सके तो जीडी के लिए अप्लाई करना क्योंकि जीडी में वैकेंसी बहुत ज़्यादा है। सिलेक्शन प्रोसीजर आपका चार स्टेज में कंप्लीट होगा, उसी के हिसाब से ऑल इंडिया मेरिट बनेगी। जो पहला स्टेज होगा उसमें आपका रिटन टेस्ट होगा। तो नाविक डीबी के लिए केवल सेक्शन फर्स्ट आपको करना होगा और जीडी के लिए सेक्शन फर्स्ट के साथ सेकंड करना होगा। बाकी यांत्रिक में इलेक्ट्रिकल के लिए फर्स्ट के साथ थर्ड, इलेक्ट्रॉनिक्स के लिए फर्स्ट के साथ फोर्थ और मैकेनिकल के लिए फर्स्ट के साथ फिफ्थ करना होगा। तो समझते हैं जो सेक्शन फर्स्ट होगा उसमें क्या होगा, सेक्शन सेकंड होगा उसमें क्या होगा। अनअकैडमी पे एनडीए के लिए कंप्लीट Ajay Batch course start हो चुका है, जिसमें आपको सभी सब्जेक्ट्स पढ़ने को मिलेंगे। बाईस दिसंबर से बैच स्टार्ट है और तीस मार्च तक ये बैच चलेगा। साथ ही Brahmaputra Batch स्टार्ट हो चुका है, नेवी का डिटेल बैच कोर्स है जिसमें आपको सभी सब्जेक्ट पढ़ने को मिलेंगे। बाईस दिसंबर से बैच स्टार्ट है। इसके अलावा वाई ग्रुप के लिए अग्निपथ बैच स्टार्ट हो चुका है, पंद्रह दिसंबर से अट्ठाईस फरवरी तक ये बैच चलेगा, जिसमें आपको सभी सब्जेक्ट्स पढ़ने को मिलेंगे। तो इसके अलावा जो अनअकैडमी है वो आइकॉनिक सब्सक्रिप्शन इंट्रोड्यूस करा है, जिसमें आपको रेज अ हैंड का फीचर यूज़ करने को मिलेगा, आस्क का डाउट का फीचर। इसके अलावा जो प्लस है उसके सभी बेनिफिट्स आपको मिलेंगे। तो सब्सक्राइब पे क्लिक करके आप इसको ले सकते हो। तो सिंपली आपको अपना प्लान यहाँ पे चूज़ करना है, तीन महीने, छः महीने, बारह महीने, जो भी आपको चाहिए। इसके अलावा यहाँ पे एक रेफरल कोड का ऑप्शन है, तो अगर आप ये कोड नेवी टेन कोड डालते हो तो आपको सीधा दस परसेंट का discount मिल जाएगा। तो प्रोसीड टू पे पे क्लिक करो और ज्वाइन कर लो, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन पे मिल जाएगा।
तो जो सेक्शन फर्स्ट है उसमें आपके साठ क्वेश्चन होंगे, जिसके लिए आपको पैंतालीस मिनट मिलेगा और साठ नंबर के क्वेश्चन होंगे। मैथ्स से बीस आएंगे, साइंस के दस आएंगे, इंग्लिश से पंद्रह आएंगे, रीजनिंग के दस आएंगे और जीके के पाँच क्वेश्चन आएंगे। लेकिन जो सिलेबस होगा आपका वो टेंथ बेस पे होगा सेक्शन फर्स्ट का। सेक्शन सेकेंड की बात करते हैं तो यहाँ पे पचास क्वेश्चन पूछे जाएंगे, जिसके लिए सिर्फ और सिर्फ तीस मिनट मिलेंगे, उसमें भी आपके पचास नंबर मिलेंगे। मैथ के पच्चीस क्वेश्चन होंगे, फिजिक्स के पच्चीस क्वेश्चन होंगे। जो सिलेबस होगा वो आपका ट्वेल्थ बेस पे होगा, ट्वेल्थ में जो मैथ एंड फिजिक्स का सिलेबस होता है। बाकी सेक्शन थर्ड एंड फोर्थ आप देख सकते हो कि सेक्शन जो थर्ड है वो इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग का है, तो पचास क्वेश्चन आपको इससे देखने मिलेंगे। सेक्शन फोर्थ में इलेक्ट्रॉनिक्स इंजीनियरिंग है, तो पचास क्वेश्चन इससे देखने को मिलेंगे। मैकेनिकल इंजीनियरिंग में आपका सेक्शन फिफ्थ में पचास क्वेश्चन देखने को मिलेंगे। तो I hope आप समझ गए होंगे ये चीज़ें, ठीक है। अब स्टेज सेकेंड आपका स्टार्ट होगा। स्टेज फर्स्ट में आपने जो भी परफॉर्मेंस करी उसके हिसाब से अगर आप सेलेक्ट हो गए, कट ऑफ डिसाइड करी जाएगी, क्लियर करोगे तो स्टेज सेकेंड के लिए आपको एडमिट कार्ड प्रोवाइड कर दिया जाएगा। इसके बाद सबसे पहले आपका पीएफटी होगा। सो पीएफटी में आपको 1.6 किलोमीटर की रनिंग करनी होगी, सात मिनट में बीस स्क्वाट्स अप और दस पुशअप्स आपको करने होंगे। स्टेज सेकेंड में ही आपका एक बार पीएफटी होने के बाद डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होगा, सारे डॉक्यूमेंट्स चेक किए जाएंगे और वैलिड है कि नहीं है। इसके अलावा स्टेज सेकेंड में ही आपका इनिशियल मेडिकल भी ले लिया जाएगा। इसके अलावा स्टेज सेकेंड जो है ख़त्म हो जाएगा। अगर स्टेज फर्स्ट और सेकेंड में अच्छी परफॉर्मेंस आपकी रही, क्लियर रही, तो ऑल इंडिया एक फिर मेरिट लिस्ट तैयार की जाएगी और एक एडमिट कार्ड प्रोवाइड किया जाएगा स्टेज थर्ड के लिए। अब स्टेज थर्ड में आपका फिर से सबसे पहले डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होगा, ओरिजिनल आपके डॉक्यूमेंट्स जो भी हैं आपको ले जाने से थर्ड में भी सेकेंड में भी वो सारे चेक किए जाएंगे। इसके अलावा आपका फाइनल मेडिकल होगा I N S Chilka में, ठीक है। इसके अलावा स्टेज थर्ड में आपके जो ओरिजिनल डॉक्यूमेंट्स हैं उनका सबमिशन होगा और इस तरीके से आपका जो स्टेज थर्ड है क्लियर हो जाएगा। अगर स्टेज थर्ड क्लियर हो गया तो स्टेज फोर्थ में आपको ये चीज़ पता चल जाएगी कि हाँ आपके सारे स्टेज में आप क्लियर हो, और यहाँ पे आज स्टेज फोर्थ में आपके एक बार फिर से ओरिजिनल जो डॉक्यूमेंट्स है वो चेक किए जाएंगे और सबमिट किए जाएंगे, ठीक है। सो ये चार स्टेज में आपका कंप्लीट हो जाएगा। अब अप्लाई कैसे करना है तो join Indian Navy, join Indian coast guard की ऑफिशियल वेबसाइट पे चार तारीख से इसके ऑनलाइन फॉर्म स्टार्ट हो रहे हैं, तो वहाँ से आपको ये फॉर्म भरना है। चौदह जनवरी इसकी लास्ट डेट है। बाकी इसको भरने के लिए कौन-कौन से डॉक्यूमेंट्स है जो चाहिए, तो कुछ कंपलसरी डॉक्यूमेंट्स है जो कि चाहिए चाहिए। तो सबसे पहले पासपोर्ट साइज़ फ़ोटो होनी चाहिए आपकी, आ, कलर फ़ोटो होनी चाहिए जो कि पंद्रह दिसंबर से पहले की ना हो, ठीक है। इसके अलावा आपको आपके सिग्नेचर स्कैन करने होंगे, लेफ्ट हैंड का थंब इंप्रेशन स्कैन करना होगा, डीओबी के लिए टेंथ की मार्कशीट आपको लगानी होगी, photo identity proof, Aadhaar card, voter ID, passport, PAN card, driving licence जो भी है, टेंथ का मार्कशीट, टेंथ का क्लास सर्टिफिकेट या फिर आपका जो आ, ये आ, कौन सा सर्टिफिकेट होता है, E W S, S C, S T, इसको क्या बोलते हैं यार, हाँ कास्ट सर्टिफिकेट, तो ये आपको अपलोड करना होगा।
इसके अलावा जो 18 साल से कम के हैं उनको आपके पेरेंट के सिग्नेचर स्कैन करने होंगे। बाकी हैंड रिटन डिक्लेरेशन भी प्रोवाइड करना होगा, ये भी आपको वहाँ पे अपलोड करना होगा। तो ये सारी चीज़ें आपने देख ली। आप सिंपली अगर एलिजिबल हो तो इसके लिए अप्लाई कर सकते हो। इसके लिए जो फ़ीस रखी गई है वो रखी गई है दो सौ पचास रुपये। एस सी एस टी कैटे वालों कैटेगरी वालों के लिए जो फ़ीस है वो ज़ीरो है। बाकी आप सभी के लिए जो फ़ीस है वो ढाई सौ रुपये है। तो ज्वाइन इंडियन कोस्ट गार्ड की ऑफिशियल वेबसाइट पे इसका जो लिंक है वो चार जनवरी से एक्टिवेट हो जाएगा, फिर आप इसको अप्लाई कर पाओगे। लास्ट डेट जो है वो चौदह जनवरी दो हज़ार बाईस है। आई होप आपको वीडियो अच्छी लगी होगी। अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक कर देना।